आगामी 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भारत में चीतों की वापसी से संबंधित एक परियोजना की आधिकारिक शुरुआत करेंगे। आज इस वीडियो में हम इसी विषय से संबंधित तमाम पहलुओं को समझने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है Drishti IAS की इस नई वीडियो में। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को समझ लेते हैं, यानी उन बिंदुओं की बात कर लेते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। तो वीडियो में सबसे पहले हम न्यूज़ यानी खबर को देखेंगे। इसके बाद ये जो नई परियोजना शुरू की जा रही है उस परियोजना से संबंधित बुनियादी बातों को जानने की कोशिश करेंगे। साथ ही चीतों के बारे में भी कुछ बातें जानेंगे, चीते क्या होते हैं, इसके अलावा इनकी इनको इनको किन आधारों पर विभाजित किया जा सकता है इस पर भी बात करेंगे। साथ ही चीतों को वापस लाने की आवश्यकता क्या है, भारत में चीतों को वापस क्यों लाया जा रहा है, इसका महत्व क्या है इस पूरी परियोजना को, इसको भी समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही भारत में चीतों की विलुप्ति के कारणों को जानने की कोशिश करेंगे, चीते भारत में विलुप्त क्यों हुए, एक्सटिंक्ट क्यों हुए, उसको जानने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा संबंधित चुनौतियां क्या हैं, चुनौतियों पर बात करेंगे। अंत में आगे की राह पर बात करेंगे और एक प्रश्न पर भी चर्चा करेंगे। प्रश्न मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। ये जो पूरा वीडियो है वो सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र तीन से संबंधित है और आप इसे संरक्षण और सरकारी नीतियां एवं हस्तक्षेप जैसे खंडों से जोड़कर देख सकते हैं। वीडियो शुरू करते हैं और सबसे पहले आज की हमारी न्यूज़ देख लेते हैं। आज की हमारी जो न्यूज़ है वो लाइव मिंट अखबार से है। हमारी खबर है PM to launch cheetah reintroduction project on 17 September in Madhya Pradesh, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 17 सितंबर को Madhya Pradesh में Cheetah Reintroduction स्कीम की शुरुआत करेंगे, इस परियोजना की शुरुआत करेंगे। 17 सितंबर को ही क्यों? क्योंकि 17 सितंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म दिवस है और अपने जन्म दिवस के अवसर पर वो इस परियोजना की शुरुआत करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले इस परियोजना के बारे में जान लेते हैं, इस परियोजना की कुछ बुनियादी बिंदुओं को समझ लेते हैं। तो हम जानते हैं कि भारत में साल उन्नीस सौ बावन में चीतों को पूर्णतः आधिकारिक तौर पर विलुप्त घोषित कर दिया गया था, यानी मौजूदा समय में भारतीय जंगलों में कोई भी चीता मौजूद नहीं है, जिसकी वजह से इस पूरी इस पूरी अवधि के दौरान साल उन्नीस सौ बावन से लेकर अब तक भारत सरकार द्वारा और तमाम संरक्षणविदों द्वारा कई तरह के प्रयास किए हैं कि चीतों को भारत में वापस लाया जाए, भारत में जो चीतों का प्राकृतिक आवास था उसे सुरक्षित किया जाए। और इन्हीं प्रयासों के हिस्से के तौर पर इसी वर्ष जनवरी महीने में राष्ट्रीय बाघ संरक्षण प्राधिकरण यानी एन की 19वीं बैठक आयोजित की गई थी। इसी बैठक के हिस्से के तौर पर भारत में चीतों को एक बार फिर से वापस लाने संबंधी एक कार्य योजना को मंजूरी दी गई थी। इस कार्य योजना की आधिकारिक तौर पर शुरुआत की गई थी और इसी कार्य योजना को अब Cheetah Reintroduction स्कीम नाम से जाना जाता है। इस पूरी परियोजना के माध्यम से भारत में एक बार फिर से चीतों को लाया जाएगा, जिन्हें साल उन्नीस सौ बावन में एक्सटिंक्ट यानी विलुप्त घोषित कर दिया गया था। इस परियोजना के माध्यम से भारत में Africa से चीतों को लाया जाएगा। इसके माध्यम से एक अंतर महाद्वीपीय स्थानांतरण परियोजना शुरू की जाएगी, एक समझौता किया जाएगा अफ्रीकी देशों के साथ और उन देशों से भारत में वापस चीतों को लाया जाएगा। मौजूदा परियोजना के मुताबिक Africa के दो देश Namibia और दक्षिण Africa इस संबंध में भारत की मदद करेंगे और वहां से चीतों को भारत में लाया जाएगा और जिन चीतों को भारत में लाया जाएगा उन्हें Madhya Pradesh के कूनो पालपुर वन्यजीव अभ्यारण्य में रखा जाएगा। तो ये तो बात हुई इस पूरी परियोजना की। इस परियोजना में क्या किया जाएगा, कहाँ से चीतों को लाया जाएगा और कहाँ पर चीतों को रखा जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले चीतों के बारे में कुछ बुनियादी बातें जान लेते हैं कि आखिर चीते होते कौन है और उन्हें किन श्रेणियों में विभाजित किया जाता है। तो चीते बड़ी बिल्लियों की सबसे पुरानी प्रजातियों में से एक माना जाता है। जो बिग कैट्स होती हैं उनकी सबसे पुरानी प्रजातियों में से एक माना जाता है। और चीते जो होते हैं वो दुनिया के सबसे तेज भूमि स्तनपायी जानवर होते हैं, दुनिया में सबसे तेज दौड़ने वाले जानवर होते हैं। और इन्हें इनके स्थान के आधार पर, ये जहां पर पाए जाते हैं उन स्थान के आधार पर दो श्रेणियों में विभाजित किया जा सकता है, दो कैटेगरीज में विभाजित किया जा सकता है। पहली कैटेगरी है एशियाई चीते की और दूसरी कैटेगरी है अफ्रीकी चीते की। तो जाहिर तौर पर इनके नाम से स्पष्ट होता है कि ये जो एशियाई चीता है वो मुख्य तौर पर एशियाई क्षेत्र में पाया जाता है और ये जो अफ्रीकी चीता है मुख्य तौर पर अफ्रीकी क्षेत्र में पाया जाता है। दोनों में अंतर क्या है? अंतर की बात करें तो कई अध्ययनों, कई स्टडीज से हमें पता चलता है कि ये जो एशियाई चीते होते हैं ये अफ्रीकी चीते से तकरीबन बत्तीस हजार से तकरीबन छिहत्तर हजार साल पहले अलग हुए थे, यानी तकरीबन बत्तीस हजार से छिहत्तर हजार साल पहले दोनों एक जैसे ही थे और इस अवधि के बाद दोनों में अंतर आने शुरू होते हैं। अंतर क्या है? तो अफ्रीकी चीतों की तुलना में जो एशियाई चीते होते हैं वो तुलनात्मक रूप से कंपैरेटिवली थोड़े छोटे होते हैं, लेकिन दोनों में समानता ये है कि दोनों ही चीते अपनी शिकार के लिए तकरीबन 128 किलोमीटर की गति से यात्रा कर सकते हैं, 128 किलोमीटर गति से दौड़ सकते हैं। तो जाहिर तौर पर इनकी जो रफ्तार होती है वो दुनिया के अन्य तमाम जानवरों की तुलना में काफ़ी ज़्यादा होती है। तो ये तो बात हुई चीतों की। अब आगे बढ़ते हैं और इस परियोजना के महत्व पर बात कर लेते हैं। भारत में चीतों को वापस लाने की आवश्यकता क्या है उसे समझ लेते हैं। तो इस परियोजना के माध्यम से जो पहला लाभ है वो जैविक लाभ है, बायोडाइवर्सिटी से संबंधित लाभ है। यदि भारत में चीतों को वापस लाया जाता है तो इसके माध्यम से जैव विविधता संरक्षण संबंधी जो भारत सरकार द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं, जो संरक्षणवादियों द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं, उन प्रयासों को और ज़्यादा मजबूत किया जा सकेगा और ज़्यादा मजबूती प्रदान की जा सकेगी। इसके अलावा इन प्रयासों के माध्यम से, यदि इस परियोजना के माध्यम से भारत में खाद्य श्रृंखला को भी मजबूत किया जा सकेगा। अब खाद्य श्रृंखला कैसे मजबूत होगी? तो जो चीते होते हैं वो खाद्य श्रृंखला में शीर्ष शिकारी होते हैं, टॉप प्रेडेटर्स होते हैं, सबसे ऊपर मौजूद होते हैं। ऐसे में जो चीते होते हैं वो खाद्य श्रृंखला को संतुलित करने में, फूड चेन को संतुलित करने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकते हैं। इसके अलावा यदि चीतों को भारत में वापस लाया जाता है तो भारत दुनिया का एकमात्र ऐसा देश होगा जहां पर बड़ी बिल्लियों की पांचों प्रजातियां मौजूद होंगी। कौन-कौन सी हैं वो पांच प्रजातियां? तो इन पांच प्रजातियों में चीते के अलावा बाघ, शेर, तेंदुआ और हिम तेंदुआ शामिल हैं। तो इस तरह से यदि भारत में चीतों को लाया जाता है तो जाहिर तौर पर ये पांचों प्रजातियां भारत में पाई जाएंगी और ये भारत के लिए, भारत की जैव विविधता के लिहाज से, बायोडाइवर्सिटी के लिहाज से एक बड़ी उपलब्धि साबित हो सकती है। इसके अलावा इस परियोजना के माध्यम से भारत में स्थानीय आजीविका में भी सुधार देखने को मिल सकता है। जिस भी क्षेत्र में इस परियोजना के माध्यम से चीतों को लाया जाएगा उस क्षेत्र के जो स्थानीय लोग हैं उन स्थानीय लोगों को आजीविका का एक वैकल्पिक, एक वैकल्पिक उपाय मिल सकेगा, एक अन्य विकल्प मिल सकेगा जिसके माध्यम से उनकी आजीविका में और ज़्यादा सुधार होगा। कैसे सुधार होगा? तो जब चीतों को लाया जाएगा तो इसकी वजह से उस क्षेत्र में इको टूरिज्म को बढ़ावा मिलेगा, लोग चीतों को देखने आएंगे और जब उन्हें देखने आएंगे तो उस क्षेत्र में पर्यटन बढ़ेगा और जब पर्यटन बढ़ेगा तो आम लोगों की आजीविका में भी सुधार होगा, उन्हें भी अपनी आजीविका का एक वैकल्पिक उपाय मिल सकेगा। इसके माध्यम से स्थानीय अर्थव्यवस्था को और ज़्यादा मजबूत किया जा सकेगा, स्थानीय अर्थव्यवस्था को और ज़्यादा बढ़ावा दिया जा सकेगा। इसके अलावा इस परियोजना के माध्यम से दुनिया भर में चीतों की जो समग्र आबादी है उस आबादी में भी सुधार किया जा सकेगा। एक रिपोर्ट बताती है कि मौजूदा समय में दुनिया भर के तमाम जंगलों में केवल इकहत्तर सौ चीते ही मौजूद हैं। तो जाहिर तौर पर दुनिया भर में चीतों की जो आबादी है वो लगातार कम हो रही है, चीतों की आबादी में लगातार कमी देखने को मिल रही है। ऐसे में इस तरह की जो परियोजनाएं हैं, जैसी परियोजना भारत सरकार द्वारा शुरू की गई है, इस तरह की परियोजनाएं दुनिया भर में चीतों की आबादी को और ज़्यादा बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर सकती है। तो ये तो बात हुई चीतों को वापस लाने की आवश्यकता क्यों है और इस परियोजना का क्या महत्व हो सकता है। अब आगे बढ़ते हैं और भारत में चीतों की विलुप्ति पर बात कर लेते हैं, चीतों के इतिहास को समझ लेते हैं। तो भारत में, भारत के प्राचीन काल से ही भारत में चीतों की, चीतों के साक्ष्य हमें देखने को मिलते रहे हैं। प्राचीन काल से ही भारत में चीते मौजूद रहे हैं और चीतों को पकड़ने का जो पहला साक्ष्य मिलता है वो मुख्य तौर पर जो पहला रिकॉर्ड मिलता है वो 1550 के दशक के आसपास का है। यानी 1550 के दशक के आसपास हमें चीतों को पकड़ने, चीतों को कैद करने का पहला रिकॉर्ड देखने को मिलता है। और मध्यकाल के दौरान चीतों का शिकार करना काफ़ी ज़्यादा लोकप्रिय था।
इस मध्यकाल के दौरान जो चित्रकारी हुई, जो कलाकारी हुई, उसमें भी हमें चीतों का जिक्र देखने को मिलता है। उदाहरण के लिए ये मुगल काल की एक पेंटिंग है जिसमें तमाम जंगली जानवरों को दर्शाया गया है, जिसमें चीते भी मौजूद हैं। इसके अलावा ये सोलहवीं शताब्दी की एक पेंटिंग है जिसमें चीतों को पकड़ने पकड़ने का एक दृश्य दिखाया गया है कि किस तरह से आम लोगों द्वारा चीतों को पकड़ा जाता था, उन्हें कैद किया जाता था और फिर उन्हें पकड़ा जाता था, उनकी उनको उनको मारा जाता था। तो ये तो बात हुई भारत में चीतों के इतिहास की। अब आप अब आगे बात करते हैं कि चीतों की कमी के कारण क्या है, किस वजह से पहले जब भारत में इतने ज़्यादा चीते मौजूद थे तो इनकी संख्या में इतनी कमी कैसे हुई, चीते भारत में विलुप्त कैसे हुए। तो भारत में चीतों की विलुप्ति का जो सबसे प्रमुख कारण है उसमें चीतों के शिकार को सबसे प्रमुख कारण के रूप में देखा जा सकता है। सदियों से ही भारत में शिकार करना राजा महाराजाओं का सबसे पसंदीदा काम रहा है। खासतौर पर चीतों का शिकार करना राजा महाराजाओं का सबसे पसंदीदा काम है, क्योंकि चीतों का जो शिकार करना होता है वो काफ़ी आसान होता है, क्योंकि चीते जो होते हैं वो शेर की तुलना में उनका शिकार करना काफ़ी आसान होता है। शेर ज़्यादा खूंखार होता है जिसकी वजह से उसे मारना काफ़ी मुश्किल होता है। और ये जो चीतों का शिकार करने की जो प्रथा है ये मध्यकाल के दौरान, मेडिवल मेडिवल पीरियड के दौरान काफ़ी ज़्यादा प्रचलित हुई। और ऐसा कहा जाता है कि मुगल काल के दौरान चीतों का जो चीतों की जो शिकार हुआ वो काफ़ी ज़्यादा व्यापक स्तर पर हुआ। और ये भी बताया जाता है कि मुगल सम्राट अकबर को चीतों का शिकार करना काफ़ी ज़्यादा पसंद था। उनके आधिकारिक रिकॉर्ड बताते हैं कि मुगल सम्राट अकबर ने अपने पूरे जीवन काल के दौरान 9000 से ज़्यादा चीतों का शिकार किया था। तो जाहिर तौर पर जब चीतों का इतना ज़्यादा शिकार होने लगा, एक और तो चीतों का ज़्यादा से ज़्यादा शिकार हो रहा था, उनकी आबादी में लगातार कमी देखने को मिल रही थी, वहीं दूसरी ओर इस पूरी अवधि के दौरान जनसंख्या भी तेज़ी से बढ़ रही थी। ऐसे में मानव आबादी के बढ़ने के कारण प्रजनन भी उनके लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो रहा था, क्योंकि जो जंगल थे, जो उनके प्राकृतिक आवास थे, उन प्राकृतिक आवास को हटाया जा रहा था, जिसके लिए जिसकी वजह से उनके लिए प्रजनन काफ़ी मुश्किल होता जा रहा था। तो इस तरह से एक तरफ तो चीतों की आबादी में लगातार कमी देखने को मिल रही थी, वहीं दूसरी ओर चीतों की आबादी बढ़ भी नहीं रही थी। इसी स्थिति में, इसी वजह से भारत में चीतों की आबादी धीरे धीरे कम होने लगी। इसके बाद आया ब्रिटिश काल। अब ब्रिटिश काल में चीतों पर ज़्यादा जोर नहीं दिया गया, चीतों के शिकार पर ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा इतना ज़्यादा जोर नहीं दिया गया। ब्रिटिश अधिकारी मुख्य तौर पर बड़े जानवरों, खूंखार जानवरों जैसे शेर और हाथी के शिकार पर ज़्यादा जोर देते थे। लेकिन ब्रिटिश काल की कई ऐसी पॉलिसीज थी जिन्होंने चीते की आबादी को कम करने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। उदाहरण के लिए ब्रिटिश सरकार द्वारा चीते के शिकार करने को रिवॉर्ड दिए जाते थे, पुरस्कार दिए जाते थे। उदाहरण के लिए चीते के बच्चों के शिकार करने पर आम लोगों को छः रुपये तक का पुरस्कार दिया जाता था और चीतों बड़े चीतों का शिकार करने पर इससे भी ज़्यादा पैसे दिए जाते थे। तो इन नीतियों की वजह से भी भारत में चीतों की आबादी में कमी देखने को मिली। लेकिन इन नीतियों से भी ज़्यादा जो अलग अलग नीतियाँ थी ब्रिटिश काल की, उन नीतियों ने चीतों की आबादी को ज़्यादा प्रभावित किया। उदाहरण के लिए ब्रिटिश काल के दौरान बस्तियों के निर्माण के लिए, इसके अलावा नील की खेती के लिए, चाय की खेती के लिए और कॉफ़ी की खेती के लिए व्यापक स्तर पर जंगलों को काटा गया। अब जब जंगलों को काटा गया तो इसकी वजह से जंगलों को साफ करने की वजह से जो चीतों का प्राकृतिक आवास था, जो उनका नेचुरल हैबिटेट था, वो प्राकृतिक आवास प्रभावित हुआ। अब जब चीतों का प्राकृतिक आवास प्रभावित हुआ तो इसकी वजह से चीतों की आबादी भी कम होने लगी और धीरे-धीरे चीतों की आबादी लगातार घटती गई और चीतों की आबादी का किसी भी चीते का जो आधिकारिक अंतिम रिकॉर्ड हमें देखने को मिलता है वो साल उन्नीस सौ सैंतालीस से संबंधित है। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में Madhya Pradesh की एक छोटी सी रियासत के एक महाराज थे। महाराज का नाम था रामानुज प्रताप सिंह देव। महाराज ने तीन चीतों का शिकार किया था और यही आधिकारिक रिकॉर्ड है। इसके बाद हमें भारत के जंगलों में कोई भी चीता देखने को नहीं मिलता है। इसके बाद साल उन्नीस सौ बावन में भारत सरकार द्वारा आधिकारिक तौर पर चीतों को विलुप्त घोषित कर दिया गया था। तो ये तो बात हुई भारत में चीतों की विलुप्ति की और चीतों की विलुप्ति की कहानी की, उसके कारणों की। अब आगे बढ़ते हैं और इससे संबंधित चुनौतियों की बात कर लेते हैं, यानी भारत सरकार द्वारा जिन चीतों को भारत में वापस लाया जा रहा है उस वापस लाने की परियोजना के सामने क्या-क्या चुनौतियां मौजूद हैं, उन चैलेंजेस पर बात कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण चैलेंज है अनुकूलन का, अडॉप्शन का। हम जानते हैं कि भारत में जिन चीतों को वापस लाया जा रहा है वो Africa से लाया जा रहा है, मुख्य तौर पर Namibia और साउथ Africa से लाया जा रहा है। ऐसी स्थिति को देखते हुए जो अफ्रीकी चीते होते हैं उन्हें निवास के लिए बड़े जंगलों की आवश्यकता होती है, बड़े स्थान की आवश्यकता होती है, जबकि जो भारत के जंगल हैं वो अफ्रीकी क्षेत्रों की तुलना में तुलनात्मक रूप से कंपैरेटिवली काफ़ी छोटे हैं। ऐसी स्थिति में भारतीय जंगलों में चीतों को भारतीय वनों के प्रति अनुकूल होने में चुनौती का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा इस संबंध में शिकार की खोज करना और चीतों को भोजन प्रदान करना भी एक काफ़ी बड़ी चुनौती है। जिन चीतों को भारत में लाया जा रहा है उन्हें आवश्यक भोजन प्रदान करना, उन्हें आवश्यक, उनके लिए आवश्यक शिकार सुनिश्चित करना भी प्रशासन के लिए एक बड़ी चुनौती साबित हो सकती है। इसके अलावा मान, मानव वन्यजीव संघर्ष भी संबंध में बड़ी चुनौती हो सकती है। हमने पहले ही देखा कि भारत के जो जंगल हैं वो तुलनात्मक रूप से Africa की तुलना में काफ़ी छोटे हैं। ऐसे में जब इतने छोटे जंगल होंगे तो जाहिर तौर पर जब चीतों को अपने जंगलों में जगह नहीं मिलेगी तो वो आसपास की बस्तियों में जाएंगे, ऐसे स्थानों पर जाएंगे जहां पर आम लोग रहते हैं, जहां पर इंसान रहते हैं। और जब वो ऐसे स्थानों पर जाएंगे तो जाहिर तौर पर इससे मानव वन्यजीव संघर्ष में और ज़्यादा बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और ऐसे संघर्ष की स्थिति में या तो किसी व्यक्ति की मौत होगी और या तो किसी चीते की मौत होगी, और दोनों ही स्थितियां काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक हैं। इसके अलावा इस संबंध में तीसरी चुनौती ये है कि सत्तर साल पहले जब चीते विलुप्त हुए थे तो संबंध में सबसे बड़ा कारण मानवीय आबादी का दबाव था, मानवीय दबाव था। और ये जो मानवीय दबाव है ये पिछले सत्तर सालों में और ज़्यादा बढ़ा ही है, इसमें कमी देखने को नहीं मिली है। ऐसी स्थिति में कई जानकारी चिंता जाहिर कर रहे हैं कि जब भारत में चीते आएंगे, जब भारत में इतनी तेज़ी से आबादी बढ़ रही है तो जाहिर तौर पर भविष्य में लोगों को रहने के लिए जगह चाहिए होगी, तो ऐसे में जंगलों को काटा जाएगा और जब जंगलों को काटा जाएगा तो जाहिर तौर पर एक बार फिर से चीतों के प्राकृतिक आवास का नुकसान होगा, एक बार फिर से चीतों की चीते भारत में विलुप्त हो जाएंगे। तो इस तरह की परियोजना का कोई फ़ायदा नहीं है, इस तरह की चिंताएं कई संरक्षणविदों द्वारा जाहिर की जा रही हैं। तो ये तो चिंताओं की बात हुई, संबंध में क्या-क्या चुनौतियां मौजूद हैं। अब अंत में आगे की राह पर बात कर लेते हैं, संबंध में क्या क्या उपाय किए जा सकते हैं, उन उपायों को समझ लेते हैं। तो इस संबंध में सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण उपाय यही है कि जब जंगलों में चीतों को छोड़ा जाए तो उन छोड़े जाने के बाद भी उनकी निगरानी के लिए कोई तंत्र स्थापित किया जाए, एक मैकेनिज्म स्थापित किया जाए, उनकी गतिविधियों की निगरानी की जाए कि वो कहाँ पर जा रहे हैं, किस तरह की गतिविधियाँ कर रहे हैं, क्या खा रहे हैं, उन्हें शिकार मिल रहा है या नहीं, उन्हें भोजन मिल रहा है या नहीं, इस, इस तरह की गतिविधियों की निगरानी की जानी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके अलावा चीतों के अनुकूलन का मूल्यांकन भी आवश्यक है कि वो भारतीय वातावरण को कितना ज़्यादा अडॉप्ट कर पा रहे हैं, इस चीज़ का मूल्यांकन किया जाना भी ज़रूरी है। इस संबंध में मूल्यांकन के लिए और गतिविधियों की निगरानी के लिए ट्रैकिंग उपकरणों का उपयोग किया जा सकता है और इन ट्रैकिंग उपकरणों के माध्यम से जानवर कहाँ जा रहे हैं और यदि जानवर अपने जंगल की निर्धारित सीमा से बाहर जाते हैं तो उन्हें उस क्षेत्र से वापस भी जंगलों में लाया जा सकता है। तो इस तरह से स्थिति के माध्यम से, इन उपकरणों के माध्यम से हम मानव वन्यजीव संघर्ष को काफ़ी हद तक रोक सकते हैं। इसके अलावा इस संबंध में जागरूकता भी काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आम लोगों को, स्थानीय लोगों को चीतों के चीतों के बारे में जागरूक किया जाना भी ज़रूरी है, क्योंकि आम लोग ही हैं जो फ्रंटलाइन पर मौजूद हैं और यदि चीतों के समक्ष कोई चुनौती उत्पन्न होती है तो आम लोग ही उस संबंध में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेंगे। चीतों के संरक्षण के लिए आम लोगों को जागरूक किया जाना ज़रूरी है। तो ये तो बात हुई आगे की राह की। अब आगे बढ़ते हैं और अंत में एक सवाल पर बात कर लेते हैं। प्रश्न मेंस का है और आप ढाई सौ शब्दों में इसे लिखने की कोशिश कर सकते हैं। प्रश्न है कि भारत में चीतों के विलुप्त होने के कारणों की विवेचना कीजिए। भारत में चीतों को वापस लाने से संबंधित चुनौतियां क्या है? यानी सबसे पहले तो आपको बात करनी है कि भारत में जो चीते विलुप्त हुए हैं उस विलुप्ति के कारण क्या है। इसके अलावा आपको ये भी बताना है कि भारत में जो चीतों को वापस लाया जा रहा है उस वापसी में क्या-क्या चुनौतियां मौजूद हैं। इसके अलावा आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि भारत सरकार द्वारा आधिकारिक तौर पर चीतों को कब विलुप्त घोषित किया गया था। मुझे आशा है कि इस वीडियो के माध्यम से जिन बिंदुओं पर चर्चा की गई है वो आपको समझ में आएंगे और यदि आपके प्रश्न पत्र में इससे संबंधित कोई भी सवाल आता है तो आप उसे आसानी से हल कर सकेंगे। इस तरह की अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।